दुनिया में हर चीज़ के पीछे एक कहानी होती है। इंडिया में अभी 37 वेटलैंड्स ऐसे हैं जिनको रामसर ने वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में रिकॉग्नाइज किया है। पहले 27 थे, इस साल 10 जुड़े हैं। यूपीएससी शायद ही पूछेगा कि इस साल कौन सा जुड़ा है। यूपीएससी अगर फैक्चुअल एकदम पूछे तो आपसे ये पूछेगा कि ये साइट जो है किस स्टेट में लोकेटेड है। यूपीएससी डेप्थ में जाएगा तो आपसे पूछेगा कि उसकी इंपॉर्टेंस से रिलेटेड, जैसे कि वो आर्टिफिशियली क्रिएटेड है या नेचुरल है। यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कि वो नेशनल पार्क है कि नहीं है। यूपीएससी वहाँ से रिलेटेड कुछ ऑर्गेनिज्म से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। यूपीएससी अगर वो कोई रिवर से रिलेटेड है तो उस रिवर के बारे में पूछ सकता है। तो यूपीएससी के डेप्थ में जाने के कई तरीके हैं। इस लेक्चर का ये उद्देश्य है कि एक थोड़ा लंबा लेक्चर तो होगा, लेकिन मैं आपको ऐसी एक इन डेप्थ नॉलेज दे दूं कि इन रामसर साइट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उसको मिस ना करें, आपका वो रॉन्ग ना हो। इस लेक्चर में मैंने अपनी सारी जो टीचिंग टेक्निक्स हैं वो यूज़ की हैं। जहाँ ज़रूरत पड़ेगी याद कराने की तो मैं आपको ट्रिक भी दूंगा। ट्रिक के लिए भी एक नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है तो मैं आपको नॉलेज भी वो ट्रांसफ़र करूंगा जहां मैंने सुना होगा, जो चीज़ें रिलेट करके बताऊंगा, और आपको सारी चीज़ें जो हैं एक इंटीग्रेट करके मैं आपको ये पूरा जो है मटेरियल यहाँ पे दे रहा हूँ। तो आप इस लेक्चर को पूरा देखिए, क्योंकि इसके बाद आपको इन रामसर साइट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं कन्वेंशन के डिटेल के बारे में नहीं जाऊंगा। कन्वेंशन कब आया, 1971 कब रेटिफाई हुआ, 1975 जो भी है उसमें नहीं जाऊंगा, वो आपका स्टैटिक पार्ट है। मैं यहाँ पे इन सारे लोकेशन पे फोकस करूंगा। कवरेज का आइडिया ऐसा होगा, पहले नॉर्थ से ऐसे चलेंगे, northeast, ठीक है, बाद में फिर ऐसे आपका जो साउथ और मिडिल वाला जितना भी होगा वो कवर कर लेंगे, और फिर थोड़ा इधर का जो कवर कर लेंगे। ऐसे तीन डायरेक्शन में हम लोग इसको कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर में तीन वेटलैंड ऐसे हैं जिसको रामसर में रिकग्निशन मिला हुआ है, वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस। सबसे पहले है वूलर लेक, दूसरा है होकेरा लेक और तीसरा है Surinsar Mansar. Wular lake, Hokera lake, Surinsar Mansar, इन तीनों को अभी ही मैं आपको याद करने की ट्रिक दे देता हूँ। देखिए, जम्मू कश्मीर में ठंड होती है, यहाँ के लोग वूल वगैरह बनाते हैं, आपको पता ही है, वूल वगैरह बनाते हैं। दूसरा लद्दाख का भी एरिया है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। लद्दाख में एक ही है वेटलैंड ऐसा, सो मोरीरी, तो लद्दाख से मत कंफ्यूज होइएगा। आपको वूलर से वूल याद आना चाहिए और वूल याद आने से आपको जम्मू कश्मीर याद आना चाहिए। दूसरा होकेरा, ये मेरी खुद की टेक्निक है, मैं कैसे याद रखता हूँ। मैं यहाँ जानता हूँ कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है इसके पास, पास में ले लिया गया हमसे, लेकिन हम बोलेंगे जो सेना के लोग हैं वो बोलेंगे टेररिस्ट को कि ये जो एरिया है हमारा होके रहेगा, होके रहेगा, होके रहेगा, होकेरा, वूलर फॉर वूल, ठंड का मौसम है कश्मीर में। तीसरा है सुरेनसर मानसर, लेकिन जब हम पाकिस्तान से पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर लेंगे तो फिर हम हमारे टेररिस्ट जो है हमसे डर जाएंगे और क्या बोलेंगे, सुनिए ना सर, मानिए ना सर, सुनिए ना सर, मानिए ना सर, सुरेनसर मानसर, होकेरा पाकिस्तान हमारा होके रहेगा और वूलर वूल के लिए। तो ये तीनों लोकेशन तो आपको याद हो गई होंगी, लेकिन मैं अपने डिटेल में जाऊंगा इनके। पहले आप लेक वूलर के कुछ नज़ारे देख लीजिए। ये हैं ठीक है, ये सारे जो हैं लेक वुलर के नज़ारे हैं। लेक वुलर बहुत खास है। लेक वुलर इसलिए खास है क्योंकि ये इंडिया का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। सोचिए कितना इंपॉर्टेंस है इसका। इंडिया का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। इनफैक्ट एशिया में भी इसकी बहुत ज़्यादा पोजीशन है, हायर नंबर पे अगर फ्रेश वाटर लेक की बात करें, लेकिन इंडिया में ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, इसका कोई डाउट नहीं है। जिले में पड़ता है बांदीपुर जिला जो है जम्मू कश्मीर का, वहाँ पे। और इसकी एक और खासियत है, ये लेक कैसे बना था, टेक्टोनिक एक्टिविटी से वहाँ पे गड्ढा हो गया था, है ना। टेक्टोनिक एक्टिविटी से गड्ढा हो गया था। और कैसे पानी कहाँ से आता है, झेलम रिवर से आता है। तो इतनी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे। इसके आसपास में बहुत ज़्यादा विलो की प्लांटेशन कर दी है, तो उससे इसका पानी जो है काफ़ी कम हो रहा है। दूसरी बात आप ये जानिए कि इसका नेम का ओरिजिन क्या है। लेक वूलर का जो आज नाम पड़ा है वो पड़ा है सबसे पहले वूलर के पहले इसको बोला जाता था बोलोर। बोलोर वर्ड जो दिया था इसको अल बरूनी ने दिया था। आपके हिस्ट्री में आपको अल बरूनी पढ़ना है। मोहम्मद अब गजनी के साथ जो चलता था अल बरूनी, ठीक है। अल बरूनी ने इसको बोलोर बोला। उसके पहले जो इसको बोलते थे उसको बोलते थे उलोला। उलोला संस्कृत का वर्ड है जिसका मतलब होता है बहुत बड़ी बड़ी वेव्स। तो इस सागर में बहुत बड़ी बड़ी वेव्स थी तो संस्कृत में उसको उलोला बोलते हैं। इसका नाम आपके पुराण में भी पड़ता है, पुराण में इसको महापदम सार भी बोलते हैं, सारस भी बोलते हैं, और हाँ महापदम सार भी बोलते हैं, पदम सर बोलिए, है ना। तो उलोला नाम संस्कृत में था, उसको अलबरूनी ने बिगाड़ के बोलोर किया और बोलोर नाम जो है बिगड़ के वही आज वूलर बन गया बन गया है। लेकिन उलोला का मतलब बड़ी बड़ी वेव्स होती थी। तो largest fresh water lake, Jhelum से फेड, टेक्टोनिक एक्टिविटी से बना हुआ, आसपास में विलो के प्लांटेशन और बांदीपुरा जिला कश्मीर का, इतनी चीज़ें आप याद रखिएगा। यहाँ फिशिंग एक्टिविटी, वाटर चेस्टनट, ये सब का काफ़ी किया जाता है और एक तरह से ये कश्मीर की इकॉनमी में बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रेश वाटर भी मिलता है यहाँ से इरिगेशन के लिए, डोमेस्टिक यूज़ के लिए, हर चीज़ के लिए। अच्छा हाँ, यहाँ थोड़ी बहुत जो है राइस कल्टीवेशन भी की जाती है। दूसरा लोकेशन जो होकेरा है वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, 2005 में ये रामसर साइट में आ गया था। होकेरा को इतना समझ लीजिए कि आपके श्रीनगर से बिल्कुल 10 किलोमीटर की दूरी पे है, ये भी नेचुरली क्रिएटेड ही है। और साथ ही साथ होकेरा पे काफ़ी ज़्यादा जो है बर्ड वगैरह ब्रीडिंग वगैरह के लिए आते हैं यहाँ पे, और एक इंपॉर्टेंट बर्ड साइट भी है होकेरा, है ना। ये भी झेलम के रिवर के बेसिन में पड़ता है। I am not saying that fed by Jhelum, but Jhelum river basin में होकेरा भी पड़ता है। तो श्रीनगर में हुआ पहला वूलर जो था वो आपके बांदीपुरा में था, उसकी डिटेल दे दी। थर्ड लोकेशन है सुरेनसार मानसर, सुनिए न सर मानिए न सर। देखिए सुरेनसार और मानसर कोई एक लेक नहीं है, याद रखिएगा। सुरेनसार और मानसर जो है दो लेक्स हैं, ट्विन लेक्स कंसिडर किए जाते हैं, दोनों आपके जम्मू सिटी के बिल्कुल पास में है। सुरेनसार यहाँ पे 42 किलोमीटर दूर है और मानसर जो है ऑलमोस्ट 62 किलोमीटर के आसपास है, 60 किलोमीटर के आसपास। आपस में इनकी दूरी जो है जस्ट 9 किलोमीटर है, तो इनको मिला के एक साथ सुरेनसार मानसर लेक बोल के, लेक्स बोल के वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस दिया हुआ है।
इन दोनों लेक के बीच में Surinsar Mansar wild life sanctuary भी है, ये भी याद रखिएगा। सुरिनसर की बात करें तो यहाँ पे जनरली जो पानी आता है वो आपका रेनफेड होता है, और मानसर की बात करें तो वहाँ पर जनरली जो पानी आता है वो आसपास के खेतों से, एग्रीकल्चर फील्ड से, पैडी फील्ड से जो पानी आता है वहाँ से आता है। इसके साथ जम्मू कश्मीर का वुलर लेक, होकेरा लेक और सुरिनसर मानसर लेक्स, ये तीनों जो हैं कवर हो गए। इतने तीन ही हैं जम्मू कश्मीर में। अब चलते हैं हम आपके लद्दाख के एरिया में, वहाँ पे सो मोरीरी है, वेरी फेमस। बुद्धिस्ट लोगों के लिए सो मोरीरी लेक जो है बहुत ज़्यादा सैक्रेड है, उसके पानी का वो लोग यूज़ भी नहीं करते। आपके लद्दाख का जो चांगथांग प्लेटू है वहीं पे ये लोकेटेड है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 4500 मीटर की ऊंचाई पे है। It is the largest of the high altitude lakes entirely within India and entirely within Ladakh. China के बाहर अगर कोई ब्लैक नेकेड क्रेन का अगर ब्रीडिंग साइट है तो वो यही सो मोरीरी ही है। वाटर, फ्रेश वाटर से लेके ब्रैकिश वाटर तक का लेवल आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके बारे में इतना ही जानना था, लेकिन मैं एक आपको मेमोरी के लिए पहले ही बता दूँ, सो मोरीरी को आप पैंगोंग सो से जिस पे कन्फ्लिक्ट हो रहा उससे ना रिलेट करें प्लीज़। एग्जाम में अगर दे दे कि पैंगोंग सो अगर वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है तो no, it's Tso Moriri only in Ladakh. Next we go to Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में तीन ऐसे वेटलैंड हैं, चंद्रताल, पोंग डैम और फिर जो है तीसरा वो रेणुका है। ठीक है, अगर आपको इमेज ठीक से दिख नहीं हो तो कोई बात नहीं, मैं बोल तो रहा हूँ। चंद्रताल, पोंग डैम और रेणुका। अब इसको याद करने का तरीका बहुत तो नहीं है, लेकिन हिमाचल में लास्ट में सी एच ए एल है और चंद्रताल में भी देखिए शुरुआत में सी एच है और लास्ट में ए एल है। ये सारी टेक्निक मेरी खुद की है, तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको बोरो करिए, नहीं तो आप खुद कुछ बनाइए या ऐसे याद रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। हिमाचल में मैं सी एच और उसका ए एल लेके चंद्रताल याद रखता हूँ। अब मैं पोंग डैम कैसे याद रखता हूँ ये जान को आपको थोड़ा सा अजीब भी लगेगा, ताजुब भी लगेगा, बट मैं अपनी टेक्निक शेयर करूँगा, शायद आपको कुछ फ़ायदा हो या आप भी सीखें कि कैसे चीज़ें करते हैं। 2014 की बात है, ब्यास रिवर जो हिमाचल प्रदेश से आके इधर आती है पंजाब साइड, ब्यास रिवर पे एक ट्रेजिडी हुई थी। कुछ बच्चे आए थे तमिलनाडु के, सॉरी तेलंगाना के कॉलेज से, है ना, हैदराबाद से आए थे, है ना, हैदराबाद से आए थे आपके वी एन आर कॉलेज से, इंजीनियरिंग के थे, सेकेंड ईयर के स्टूडेंट वगैरह थे। ये लोग क्या होता है, ब्यास रिवर वहाँ पे क्या होता है, ऊपर डैम था, ऊपर डैम था लार्जी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का, तो डैम से पानी रिलीज नहीं किया था, तो पूरा जो था नदी खाली थी, वो लोग अंदर पत्थरों पे घुस गए। अब वहाँ से शायद उन्होंने सायरन बजाया, इनको सुनाई नहीं दिया या जो भी हुआ, पानी का फ्लो एकदम से बहुत ज़्यादा आ गया। 24 सेकेंड ईयर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स वहाँ पे तेलंगाना के बच्चों की डेथ हो गई थी, 6 फीमेल 18 मेल। वीडियो वगैरह अवेलेबल है, इसकी पूरी रिकॉर्डिंग आई थी यूट्यूब पे। बहुत बड़ी घटना थी, तो मेरे माइंड में हमेशा स्ट्राइक होता था, मैं दुखी होता था।
ब्यास रिवर ट्रेजिडी। लेकिन जब गवर्नमेंट को बोला गया, जो आपके जो हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट वाले, तो उन्होंने बोला कि उन्होंने सायरन बजाया था। वो सायरन जो होता है पोंग की आवाज़ होती है। अब मैं तो ऐसे याद रखता हूँ, लेकिन these are the techniques, somehow the memory builds up and somehow you remember also. मैं वो पोंग से याद रखता हूँ कि हिमाचल प्रदेश में एक घटना हुई थी, हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में हुई थी, जहाँ की आईआईटी मंडी है। तो सारी चीज़ें मैं रिलेट करके याद रख लेता हूँ। इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चे आए थे, आईआईटी मंडी देखने गए थे या मंडी देखने गए थे, पोंग की आवाज़ें उनको सुनाई नहीं दी। ब्यास रिवर पे उनकी 24 बच्चों की यहाँ पर डेथ हो गई थी। तो मेमोरी में जो एक घटना है स्ट्राइकिंग की, नहीं भाई ऐसे शौक लगा था, तो वो शौक से मुझे याद है कि पोंग डैम यहीं पे है। तो तीन लोकेशन हो गए, Chandratal C H A L Himachal वाला, पोंग डैम ठीक है सायरन वाला, और तीसरा है रेणुका। ये तीनों हिमाचल प्रदेश में हैं। चंद्रतल लिखा हुआ है, लेकिन इसको आप लोग चंद्रतल के अलावा आप चंद्रताल भी बोल सकते हैं, आपकी मर्जी है। ताल का मतलब ही होता है लेक। लाहौल स्पीति जो है, लाहौल स्पीति आपको पता है ना, हिमाचल प्रदेश का जो कोल्ड डेजर्ट का एरिया है, जस्ट लाइक आपके लद्दाख का जो कोल्ड डेजर्ट है, बिल्कुल वैसा ही आप घूमने भी जाते हो दिल्ली से, लाहौल स्पीति के डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है ये चंद्रताल। तो आप देख रहे हैं ना डेजर्ट्स, आपको यहाँ पे इमेज भी दिखेगा, लगेगा कि डेजर्ट के बीच में ऐसी लेक बनी हुई है, देख रहे हैं ऐसी सिचुएशन है, देख रहे हैं ऐसी सिचुएशन है, just like your Ladakh it will look like Chandratal, है ना। ये है इसका, इसका नाम चंद्रताल क्यों पड़ा? क्योंकि Chandratal is near the source of the Chandra river. आपको पता है ना चंद्रा, भागा, ये सारी चीज़ें रिवर के केस में, तो चंद्रा रिवर जो है उसके सोर्स के बिल्कुल बगल में है ये Chandratal. Rugged inhospitable surrounding, because Lahaul Spiti में है कोल्ड डेजर्ट, फिर भी यहाँ पे आपके, अ, वाइल्ड लाइफ जो है काफ़ी समर वगैरह में काफ़ी अच्छी खासी होती है। टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी आपको पता ही है, चंद्रताल हमारे सारे दोस्त जो है घूमने जाते हैं। बाकी ये लोकेटेड है, अ, चंद्रा रिवर के सोर्स के पास में, तो आपको पता होना चाहिए कि चंद्रा रिवर जो है और भागा भागा रिवर जो है, तो चंद्रा रिवर और भागा रिवर मिलके बनाते हैं चिनाब रिवर। चिनाब में जो है चंद्रा भागा ऐसे मिलके बनाते हैं। हालाँकि इस लेक का नाम जो है चंद्रताल इसलिए पड़ा है क्योंकि इसका क्रीसेंट शेप है एक्चुअली। तो बहुत कारण है चंद्रताल पड़ने के, लेकिन आप ये भी याद रखिए कि चंद्रा और भागा रिवर मिलके चिनाब रिवर बनाते हैं और चंद्रा के सोर्स के पास ही यहाँ पे आपका चंद्रताल लोकेटेड है, तो आपको आराम से भी याद रहेगा। The lake is one of the two high altitude wetlands of India which have been designated as Ramsar site. एक तो चंद्रताल है जो कि हाई एल्टीट्यूड पे है वेटलैंड, दूसरा कौन सा था? सो मोरीरी, वो लद्दाख में था, Buddhist sacred place. Pong dam को तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, ब्यास रिवर से याद रखना है, वहाँ पे जो डिजास्टर हुआ था, नाम में ही है डैम, पोंग डैम। इसको अभी हम लोग महाराणा प्रताप सागर भी बोलते हैं। 1975 में इसको क्रिएट किया गया था। अर्थ फिल डैम है, ब्यास रिवर पे ही है, याद रखिएगा वो इंसिडेंट भी ब्यास रिवर पे ही हुआ था, ठीक है, भूलिएगा मत। ये पोंग डैम मतलब कि महाराणा प्रताप सागर और पास में ही उसका गोविंद सागर रिजर्वायर, ये दो, दोनों जो हैं फिशिंग रिजर्वायर हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हिमालयन फुटहिल हिमाचल प्रदेश के, मतलब ये कांगड़ा जिले में पड़ता है हिमाचल प्रदेश के।
तीसरा लोकेशन है रेणुका लेक। रेणुका लेक हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में पड़ेगा। इसकी ये खासियत है कि हिमाचल प्रदेश का ये लार्जेस्ट लेक है, याद रखिएगा इस चीज़ को। हालांकि यूपीएससी के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई हिमाचल प्रदेश के अभ्यर्थी हो तो उनके लिए ठीक है। एक और आपको जानने की ज़रूरत है तो जान लें कि Renuka was the mother of Parshuram, उनके नाम पे पड़ा है ये। This lake was named after the goddess Renuka. मैं आपको मेमोरी फ्रेम दे रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें याद रहें आराम से। यहाँ पे आपके परशुराम जी और रेणुका जी के लिए यहाँ पे फेयर भी लगता है काफ़ी, पाँच दिन का हर साल। इंटरनेशनल लेवल फे, फेयर होता है वो, फेयर एंड फेस्टिवल। यहाँ पे रेणुका सेंचुरी भी है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। अब उत्तराखंड में एक भी रामसर की साइट नहीं है, वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस वाली उत्तराखंड में एक भी साइट नहीं है। तो ऊपर कौन सा स्टेट बच गया? पंजाब। पंजाब में Keshopur Miani community reserve, Kanjli wetland, ये याद रहेगा कंजली आराम से, कंजली वर्ड भी लगता है पंजाब जैसा है ना, मतलब पंजाब की लैंग्वेज जैसा कंजली वेटलैंड है ही तो लगेगा क्यों नहीं। केशवपुर मियानी याद रखिए कम्युनिटी रिजर्व, उसके बाद कंजली वेटलैंड है। ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व याद रखिएगा, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व अभी अभी बना है, ठीक है, इस साल। ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व से आप प्लीज़ हिमाचल प्रदेश मत याद रखिएगा, वहाँ पे पौंग डैम है, ठीक है। ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व पंजाब में बना है, बहुत इंपॉर्टेंस है उसकी, मैं आपको बताऊंगा क्यों। फिर है हरिके लेक। हरिके लेक भी, हरिके वर्ड आपको, हरिके ब्यास, हरिके ब्यास, हरिके लेक आपको समझ में आएगा, पंजाब की लोकेशन है। रोपर लेक, अब रोपर जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन की भी लोकेशन है, तो रोपर लेक भी याद रह जाएगा, पंजाब की लोकेशन। फिर नंगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये भी वेटलैंड है। तो फिर से एक बार सुन लीजिए, केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व, ठीक है, Kanjli wetland, Beas conservation reserve, Harike wetland, Ropar lake और नंगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नंगल वेटलैंड। नंगल को भी बल्कि आप थोड़ा सा जो है आप दंगल से याद रख सकते हैं, हालांकि दंगल तो हरियाणा पे बनी थी, लेकिन फिर भी दंगल वर्ड जो है मुझे समझ में आता है, वो पंजाबी लगता है मुझे। बाकी निहांग कम्युनिटी भी है यहाँ, तो आप उससे भी थोड़ा नंगल को याद रख सकते हैं। कई तरीके हैं याद रखने के, बट इसकी डिटेल में जाते हैं, वो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करेंगे केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व की, ये भी नए वाले में से हैं। देखिए इसमें मोज़ेक नेचुरल मार्शेज हैं, एक्वाकल्चर पॉन्ड्स हैं, एग्रीकल्चर के वेटलैंड हैं, सारे की जो पानी पानी जहाँ से आता है वो सारा आपका एनुअल जो रेनफॉल होता है, जो रन ऑफ होता है ज़मीन से, उसी से बना हुआ है ये। हैवीली ह्यूमन इन्फ्लुएंस्ड है, एकदम कम्युनिटी के एरिया में, इसीलिए तो कम्युनिटी रिजर्व है ये। फिश पॉन्ड बनाए हुए हैं, मैनेज किए हुए हैं, कल्टीवेटेड क्रॉप वहाँ पे मिल जाएंगे आपको, लोटस, चेस्टनट, ये सारी चीज़ जो है लोग लोग पैदा करते हैं। तो कम्युनिटी मैनेज कर रही है, कम्युनिटी रिजर्व का इसको रिकॉग्निशन भी है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना जाने कि केशोपुर में यानी एक कम्युनिटी रिजर्व है, वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस इसको दिया गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व में।
इसको भी अभी 2019 में ही बनाया गया है, लेकिन ये हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व जो है ये भी आपके ब्यास रिवर के स्ट्रेच में ही लोकेटेड है। इसके काफ़ी मतलब पास का जो पानी वानी है वहाँ पे सैंड बार, छोटे छोटे आइलैंड, ऐसे आपको ब्रेडेड चैनल्स मिलेंगे। कॉम्प्लेक्स environment है। इसकी खासियत क्या है? The reserve also host the only known population in India of the endangered Indus river dolphin. I am not talking about the Gangetic river dolphin, I am talking about the Indus river dolphin. और इंडस रिवर डॉल्फिन अगर इंडिया में कहीं है, only and only Beas conservation reserve में ही है। साथ ही साथ यहाँ पे पहले आपका घड़ियाल भी था, उसको भी 2017 में इंट्रोड्यूस किया गया, री इंट्रोड्यूस किया गया है। और उसको देखिए 47 इंडिविजुअल्स इसमें रिलीज किए गए हैं। 30 साल बाद इसकी डिसअपेयरेंस हो गई थी, 30 साल बाद। ये इंडस रिवर डॉल्फिन आपको बिल्कुल याद रखना है, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व। स्टेटस है इंडेंजर्ड की इंडस रिवर डॉल्फिन की। याद रखिएगा साउथ एशियन रिवर डॉल्फिन जो है इंडेंजर्ड है, फ्रेश वाटर के रिवर डॉल्फिन है और ये आपके इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं। इसके दो सब स्पेसीज हैं, एक तो गंगेज रिवर डॉल्फिन है, दूसरा जो है इंडस रिवर डॉल्फिन है। तो गंगेज तो आपका हो गया है ना, गैंजेटिका वाला स्पेसीज, और ये जो है इंडस रिवर डॉल्फिन है दूसरा माइनर वाला स्पेसीज। गैंजेटिक वाले के 3500 इंडिविजुअल्स हैं और आपके इसके इंडस वाले के 1500। गैंजेटिक वाला मेनली गंगा ब्रह्मपुत्र के रिवर्स में है और उसकी ट्रिब्यूटरीज में है, और बांग्लादेश, नेपाल, इंडिया इन तीनों जगह पे मिल जाएगा। Indus river dolphin is now found only in the main channel of the Indus river in Pakistan and थोड़ा बहुत जो है मतलब इधर उधर है और थोड़ा बहुत रिवर ब्यास में है और आपके पंजाब के एरिया में, इसी एरिया में है जिसको वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस मिला है, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व। तो इसको बिल्कुल आपको याद रखना है, इसी को भूलन भी बोलते हैं इस रिवर डॉल्फिन को। National, the Indus river dolphin has been named as the national mammal of Pakistan. Okay, अरे इतना ही नहीं है, Indus river dolphin is Punjab state aquatic animal, you have to remember that. 2019 की न्यूज़ है ये, इसलिए इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं डिस्क्रिप्शन में जाना। केशोपुर मियानी हो गया, कम्युनिटी रिजर्व हो गया, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व हो गया। अब चलिए चलते हैं कंजली वेटलैंड। याद रखिएगा कंजली वेटलैंड मैन मेड है, स्ट्रीम नेचुरल है लेकिन पूरी इसकी घेराबंदी जो किया मैन मेड है, तो कंजली वेटलैंड मैन मेड है, इस चीज़ को याद रखिएगा। और वहाँ पे आपका कंजली लेक भी है और ये आपके कपूरथला जिला जो है पंजाब का, वहाँ पे लोकेटेड है। ये आपके सिख रिलीजन में काफ़ी सैक्रेड स्ट्रीम है जो इसकी जो है उसको कंसिडर किया जाता है। इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सुनिए, रिलेट कैसे करिएगा। Kanjli is upstream of Harike wetland located in the Beas river basin. Beas river basin में और नीचे चले जाइएगा तो हरिके पहुंच जाइएगा। अप स्ट्रीम में कंजली है, while the Ropar wetland is in the Rupnagar district. ये सारे आसपास के लोकेशन हैं। कंजली में इतना ही जानना था तो केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व हो गया, कंजली हो गया, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व हो गया। अब तीन बचे हैं, एक तो हरिके बचा, आप देखिए थोड़ा नीचे चले जाइए, हरिके बचा है, यहाँ पे रोपर लेक बचा है और नंगल वाला बचा है, तीन बचे हैं। हरिके पट्टन भी बोलते हैं, ठीक है। इतना याद रखिएगा कि it is the largest wetland in northern India in the border of, ये आपका जो पंजाब का डिस्ट्रिक्ट पड़ता है तरन तारन साहिब और फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट दोनों के बॉर्डर के बीच में पड़ता है ये।
आर्टिफिशियल है। Wetland and the lake were formed by constructing the headworks across the Sutlej river in 1953। ठीक है, the headworks is located downstream of the confluence of Beas and Sutlej. Beas और सतलज का जो कन्फ्लुएंस है उसका थोड़े नीचे लोकेटेड है और हरिके विलेज है इसी के नाम पे पड़ा है। याद रहेगा, और कुछ नहीं याद रहे ना तो हड़प्पा याद रख लीजिए। हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब में है, इंडिया के पंजाब में आप हरिके याद रख लीजिए। ठीक है, इतने ज़्यादा वाटरफॉल यहाँ पे आते हैं, वाटरफॉल की इसकी इंपॉर्टेंस जो है, केवलादेव नेशनल पार्क जो है आपका भरतपुर राजस्थान में, उसके बाद सेकंड पे इसी का है। इसीलिए तो 1990 में इसको रामसर कन्वेंशन में डाल दिया गया था। मैन मेड याद रखिएगा, रिवरियन लेकेस्ट्रीन सब कुछ है लेकिन मैन मेड है। अब बच गए रोपर और Nangal. Ropar again is a man made fresh water riverine and lacustrine wetland, was created in 1952 on the Sutlej River in the Punjab state. इतना ही जानना आपको रोपर में। अब नंगल चलिए, नंगल को भी अभी 2019 में ही मिला था, अभी 2020 वाली लिस्ट में आया। नंगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। It occupies a human made reservoir constructed as part of Bhakra Nangal project. आप जानते हैं ना भाखड़ा नांगल, उसी पे नांगल। अच्छा मैंने अभी तक नंगल बोला, सॉरी नांगल होगा। भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट जो 1961 में बना था उसी पे जो नांगल है वही आपका रिजर्वायर, वही है, मैन मेड है। रूपनगर जिले के आसपास में पड़ता है ये, बस इतना ही जानना है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं जानना है यहाँ पे। केशोपुर मियानी कवर हो गया, कंजली कवर हो गया, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व कवर हो गया, हरिके कवर हो गया, रोपर कवर हो गया और साथ ही साथ नांगल भी कवर हो गया। सारे लोकेशन कवर हो गया आपके छः के छः यहाँ पे पंजाब में। उत्तराखंड में एक भी नहीं है, हरियाणा में एक भी नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा है। याद रखिएगा जो नए लोकेशन 3 ऐड किए हैं ना, वो पंजाब में, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में ऐड किए हैं। महाराष्ट्र में बस एक ही ऐड किया है, इसके पहले महाराष्ट्र में एक भी लोकेशन नहीं था रामसर का, अब हुआ है जाके, पहली बार हुआ है, वो एक ऐड किया है। बाकी सारे 9 जो हैं पंजाब और उत्तर प्रदेश में ही ऐड किए हैं। पंजाब में कंजली, हरिके और रोपर ये तीनों पहले से थे। Keshopur Miani community reserve, Beas conservation reserve और आपका जो नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो ये जो आपका वेटलैंड है, ये तीनों अभी ऐड हुए हैं। 3 ऐड हुए हैं पंजाब में। उसके पहले उत्तर प्रदेश के सारे वेटलैंड साइट का हम लोग डिस्कशन करें, मतलब आपके जो रामसर में हैं। सबसे पहले ये जानिए कि उत्तर प्रदेश में पहले क्या सिचुएशन थी, अब क्या हुई। उत्तर प्रदेश में पहले रामसर से रिकॉग्नाइज बस एक साइट थी, अपर गंगा रिवर। गंगा रिवर का जो अपर स्ट्रेच है, याद रखिएगा उत्तराखंड में एक भी नहीं है, तो आप उत्तराखंड में गलती से मार्क मत, मत कर दीजिएगा, इसीलिए डिफ्रेंशिएशन बता दे रहा हूँ। अपर गंगा रिवर है लेकिन उत्तराखंड में एक भी नहीं है, तो अपर गंगा रिवर जो कहाँ पे पड़ेगा, उत्तर प्रदेश में पड़ेगा ना। अपर गंगा रिवर पहले से था, अब टोटल 10 साइट्स नई ऐड हुई हैं। तो 3 तो मैंने आपको बताया पंजाब में, एक बताया महाराष्ट्र में, 4 हो गई, बाकी सारे के सारे 6 जो हैं सारे उत्तर प्रदेश में ऐड हुए हैं। इनका नाम है देखिए सारे जो हैं आपको अपर गंगा के अलावा जो मैं बाकी 6 सारे बोलूँगा सारे उत्तर प्रदेश में हैं। देखिए यहाँ पे Saman bird sanctuary, mostly bird sanctuary है। फिर आपका सरसाई नवर झील, ठीक है, नवाबगंज बर्ड सेंचुरी तीन हो गए, संडी बर्ड सेंचुरी चार हो गया, समासपुर बर्ड सेंचुरी पाँच हो गया, और पार्वती अर्गा है ये, आगरा नहीं है, ठीक है, आगरा नहीं है, पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी, तो टोटल सात हो गया। याद रखने के लिए थोड़ी सी टेक्निक बता देता हूँ। अपर गंगा तो मैंने आपको डिफ्रेंशिएशन करके बता दिया कि उत्तराखंड में नहीं है, अपर गंगा उत्तर प्रदेश में, ये याद रह जाएगा। नवाबगंज याद रह जाएगा क्योंकि लखनऊ जो है, हालांकि लखनऊ में नहीं, लखनऊ जो है आपका नवाबों का शहर है, ठीक है। नवाबगंज हालांकि कानपुर लखनऊ के हाईवे पे उन्नाव जिले में है, लेकिन नवाबगंज कैसे याद रखेंगे, देखिए लखनऊ उत्तर प्रदेश का कैपिटल, वो नवाबों का शहर है, तो आपको नवाबगंज यहाँ पे याद रह जाएगा कि उत्तर प्रदेश में है। अब थोड़ा आप योगी आदित्यनाथ को याद करिए, वो किस लैंग्वेज को बढ़ावा देते हैं आप बताइए। सारी चीज़ों को चेंज करके किस लैंग्वेज को बढ़ावा दे रहे हैं? हिंदी को, मोस्टली हिंदी को। अब हिंदी में आप संधि समास पढ़ते हैं ना, और सम्मान की भी बात करते हैं, हिंदी के सम्मान की, संधि समास सम्मान याद रहेगा। संधि bird sanctuary, Samaspur bird sanctuary और सम्मान बर्ड सेंचुरी समान है, एक्चुअली समन है। इसके अलावा सरसाई नवर झील भी, सबके देखिए ना मोस्टली नाम जो है संधि समास समन सरसाई, चार तो यही हो गए, बाकी बचा एक नवाबगंज पाँच हो गया, ठीक है, एक है पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी हो गया। ये यहाँ पे क्या है कि सरयू रिवर पहले फ्लो, मतलब जब पहले क्या अभी भी फ्लो करती है, सरयू रिवर जो आती है ना, तो पहले एक लेक को वहाँ पे फीड करती थी, बाद में वो कट ऑफ हो गया, तो वहाँ पे ऑक्सबाउ लेक बन गया, आपने ज्योग्राफी पढ़ी होगी तो, तो दो लेक बन गया आसपास में, उसी के नाम पे पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी वहाँ पे बना दिया गया था काफ़ी पहले, उसको वेटलैंड का वहाँ पे स्टेटस मिल गया है रामसर से। और एक आपको सरसाई नवर झील, हाँ चलिए फिर से कर लेते हैं। अपर गंगा पहले से थी, अब छः नए जुड़े हैं, छः नए जुड़े हैं तो एक तो देखिए संधि समास से आपको समासपुर याद रहेगा, और सम्मान तीन हो गए, और एक चौथा भी एस से ही है सरसाई नवर झील, चार हो गए, बाकी पाँच छः नवाबगंज है, ये भी याद रहेगा। और पार्वती अर्गा का आपको मैंने डिटेल बता दिया सरयू रिवर पे, तो उससे कट के बना ऑक्सबाउ लेक पे, तो ऐसे होके सात हो गए। अगर अब इनकी थोड़ी डिटेलिंग देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपर गंगा रिवर वाला जो ये वेटलैंड है इसकी। हालांकि ये दो हज़ार पाँच में ही बन गया था रामसर साइट, लेकिन इसकी कुछ खास इंपॉर्टेंस नहीं। इतना समझ लीजिए कि गंगा का जो अपर स्ट्रेच है वहाँ पे काफ़ी शैलो रिवर है, है ना, तो इसी को स्ट्रेच को आप लोग जो है कहीं कहीं डीप है कहीं शैलो है, इसी को आप लोग अपर गंगा रिवर का स्ट्रेच को रामसर साइट बोलते हो। गंगेज रिवर डॉल्फिन यहाँ पे काफ़ी है, घड़ियाल है, क्रोकोडाइल है, स्पेसीज हैं कई टर्टल वगैरह के, ये सारे जो हैं, कई पेड़ भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं शीशम वगैरह के, तो कुछ खास जानने की ज़रूरत नहीं, जहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा यहाँ से। अब ये सब देखते हैं, सामन संडी है ना, सामन संडी, सरसाई, सरसाई नवर झील और नवाबगंज बर्ड सेंचुरी, समासपुर, पार्वती, ये सारा देखते हैं बाकी जो नया वाला बना हुआ है। सबसे पहले नवाबगंज को देख लीजिए। नवाबगंज बर्ड सेंचुरी को 2015 में रीनेमिंग कर दी गई, तो आप इस भी, इस बात को भी जानें, शहीद चंद्रशेखर आज़ाद बर्ड सेंचुरी बोला गया है। उन्नाव जिले में पड़ता है, कानपुर लखनऊ हाईवे में, तो लखनऊ से आप नवाब निकाल के याद रख लीजिएगा नवाबगंज।
एक लेक है यहाँ पे, उसका सराउंडिंग environment है। बर्ड सेंचुरी की बात कर रहा हूँ, है ना, तो लेक जो है वहाँ पे उसी को और आसपास के जो वेटलैंड, मतलब लेक जो है उसको आपको वेटलैंड वाला है, बाकी लेक के आसपास के सराउंडिंग environment को बोल दें तो वो नवाबगंज बर्ड सेंचुरी बन जाती है। माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं यहाँ पे काफ़ी। इसके अलावा यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाला। नेक्स्ट हम लोग चलिए थोड़ा बॉर्डर के अराउंड जो है, नेपाल के बॉर्डर के पास की एक जगह है, थोड़े से पास में, मतलब नेपाल के बॉर्डर के, पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी। याद रखिएगा आगरा नहीं है, लेकिन याद रखने का तरीका बड़ा अच्छा है। अर्गा को आगरा पढ़ लीजिए, इस तरह से आपको उत्तर प्रदेश याद रह जाएगा, है ना। यहाँ पे लोकेटेड है, यहाँ पे सरयू रिवर फ्लो करती है, उसी से कट के ये दो ऑक्सबाउ लेक बने हुए हैं। मैं सीधा रामसर की साइड से आपको दिखा दे रहा हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा क्या चक्कर है। ये देख रहे हैं, यही है पार्वती अर्गा। अब यहीं पे बर्ड सेंचुरी बनी हुई है ऐसे करके, और ये जो दो ऑक्सबाउ लेक देख रहे हैं आप वो वेटलैंड है। ब्रीडिंग और रूस्टिंग साइट है ऑलमोस्ट वन लाख बर्ड्स का एनुअल काउंट है, इतना इंपॉर्टेंट है। Egyptian vulture, white rumped vulture, ये इंडेंजर्ड है ना, हाँ इंडेंजर्ड है इजिप्शियन वल्चर और वाइट रम्प्ड वल्चर, ये सारे जो हैं आपको यहाँ पे, इंडियन वल्चर, ये सारे यहाँ पे आपको मिलेंगे। रिलीजियस सिग्निफिकेंस भी है। ये उत्तर प्रदेश का मैनपुरी जिला है, ठीक है। अब बात करें तो आसपास में है, आगरा डिवीजन में पड़ता है तो आगरा के आसपास ही है। यहाँ पे मैनपुरी आप देख रहे हैं, यहाँ से मध्य प्रदेश ऐसे आ रही है इसके बॉर्डर के पास। यहाँ समन बर्ड सेंचुरी है मैनपुरी में, उत्तर प्रदेश के। देखिए 1990 में इसको बर्ड सेंचुरी बनाया गया था और अभी 2019 में रामसर साइट डिक्लेयर कर दिया गया है। बर्ड ही बर्ड, बर्ड ही बर्ड, इसे जाने ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। सोनिया गांधी आती हैं रायबरेली से, रायबरेली, रायबरेली के डिस्ट्रिक्ट में, सॉरी, समसपुर बर्ड सेंचुरी है, ठीक है, उसको भी रामसर साइट डिक्लेयर कर दिया गया है। लखनऊ से पड़ता है 122 किलोमीटर की दूरी पे, थोड़ा रायबरेली थोड़ा ऊपर पड़ेगा। दिखा दूं क्या कहाँ पे पड़ेगा, देखिए रायबरेली यहाँ पे पड़ता है, गलती से उत्तर बोल दिया था, उत्तर नहीं है, रायबरेली तो यहाँ पड़ रहा। What about Sandi bird sanctuary? Sandi bird sanctuary जो है हरदोई डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है उत्तर प्रदेश के, यहाँ पे। ये थोड़ा नॉर्थ में पड़ेगा, मैंने रायबरेली बोल दिया था, सॉरी। यहाँ पे हरदोई संदी रोड है एक्चुअली, है ना, इन संदी नाम की जगह हरदोई डिस्ट्रिक्ट में, उसी के नाम पे संदी बर्ड सेंचुरी पड़ा हुआ है। यहाँ पे एक रिवर फ्लो करती है, रिवर गर्रा, उसी से ये लेक क्रिएट हुआ है। अभी उसको हम लोग पहले गरुण गंगा भी बोलते थे, हालांकि ये आपको अब जानने की ज़रूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश के ही नॉर्थ में यहाँ पे इटावा डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। इटावा डिस्ट्रिक्ट में आपका एक बर्ड सेंचुरी है, सरसाई नवर। सरसा, सरसाई नवर जो है इसको भी रामसर साइट का स्टेटस मिल गया है। और यहाँ पे ये बर्ड सेंचुरी को क्रिएट करने का ये इनका आइडिया है कि aims to conserve water birds notably the sarus crane को प्रोटेक्ट करने के लिए। चलते चलते आपको यहाँ पे ये भी बता दूं कि उत्तर प्रदेश का जो स्टेट बर्ड है वो सारस क्रेन ही है। आईयूसीएन के स्टेटस इसकी वल्नरेबल है। तो उत्तर प्रदेश में क्या क्या कवर हो गया? पहले वाला अपर गंगा तो कवर हो गया था, नवाबगंज कवर हो गया था, समसपुर कवर हो गया, पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी भी कवर हो गया, संदी बर्ड सेंचुरी भी कवर हो गया, सरसाई नवर झील भी कवर हो गया, और मैनपुरी वाला ये समन बर्ड सेंचुरी भी कवर हो गया। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात सारे कवर हो गए उत्तर प्रदेश के। अब देखिए बिहार में और झारखंड में एक भी यहाँ पे रामसर साइट नहीं है। वेस्ट बंगाल में दो हैं, एक तो सुंदरबन में है, वेरी इजी, सुंदरबन की डिटेलिंग क्या करो, सुंदरबन तो बहुत कुछ है, सुंदरबन नेशनल पार्क भी है, है ना, largest mangrove forest of the world Sundarban, उसके बारे में तो नहीं बताऊंगा ज़्यादा, लेकिन आपके कलकत्ता में एक जगह है ईस्ट कलकत्ता वेटलैंड है, वहाँ पे उसके बारे में बताऊंगा। तो आपके वेस्ट बंगाल में दो हो गए, एक तो सुंदरबन जिसकी डिटेलिंग यहाँ करने की जरूरत नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है सुंदरबन वेटलैंड, दूसरा ईस्ट कलकत्ता। इसका नेचर बहुत कॉम्प्लेक्स है, ये थोड़ा नेचुरल भी है, थोड़ा ह्यूमन मेड भी, मेड भी है। यहाँ पे आपको कई स्क्वायर किलोमीटर में सॉल्ट मार्शेज, एग्रीकल्चर फील्ड का सीवेज का फार्म भी है यहाँ पे, पता है आपको जो सीवेज वगैरह निकलती है वो भी यहाँ पे जाती है। यहीं से कोलकाता का जो सीवेज है यहीं पे ट्रीट भी होता है। ये वेटलैंड का ऐसा स्ट्रक्चर है, ये वेटलैंड की इससे खासियत है कि वहाँ का सीवेज का ट्रीटमेंट नेचुरली हो जाता है, ठीक है। ये जो नेम है ईस्ट कलकत्ता वेटलैंड, ये दिया था ध्रुवज्योति घोष ने। पूरा लाइफ टाइम ध्रुवज्योति घोष ने ईस्ट कलकत्ता वेटलैंड के कंजर्वेशन के लिए निकाल दिया, कहें कि मतलब उसमें लगे हुए हैं। यूनाइटेड नेशन ग्लोबल 500 लॉरिएट में ये इंक्लूड होते हैं। इन्हीं के पोजीशन के अंदर इसको रामसर साइट की ये है जो है वहाँ पे प्रोटेक्शन मिली थी। अच्छा सॉरी, डेथ हो गई जब मैंने लास्ट टाइम पढ़ा था तो ये जिंदा थे, तो कोलकाता में इनकी डेथ भी हो गई 2018 में। इनकी और एक बात, अगस्त 2016 में इनको एक अवार्ड मिला था, लुक हॉफमैन अवार्ड। ये फर्स्ट इंडियन थे जिनको ये अवार्ड मिला था ईस्ट कोलकाता वेटलैंड के कंजर्वेशन के लिए। लुक हॉफमैन अवार्ड जो है आईयूसीएन द्वारा दिया जाता है। तो ये उस समय बहुत न्यूज़ में आया था, हर साल दिया जाता है, लेकिन 2018 में ध्रुव ज्योति घोष को दिया गया था। northeast में किसी स्टेट में वेटलैंड ज़्यादा है नहीं, लेकिन असम में एक दीपोर बेल है, मणिपुर में लोकतक लेक है और आपके त्रिपुरा में रुद्रसागर है। याद रह जाएगा आराम से। असम का कैपिटल दिसपुर, तो वहाँ से दिसपुर से दीपोर बेल याद रखिए। मणिपुर में लोकतक लेक जो है, मैंने थोड़ी देर पहले ही, कुछ दिन पहले आपको नेशनल पार्क पढ़ाया था ना, केबुल लमजाओ। केबुल लमजाओ नेशनल पार्क क्या है? लोकतक लेक आपके मणिपुर में है, बड़ा सा लेक है, ठीक है। उस पर जो घास की, डेड ग्रास की जो घूमती रहती है, मतलब फ्लोट करती रहती है, उसको फुमड़ी बोलते हैं ना, फुमड़ी बोलते हैं, संगाई डियर वगैरह उधर होते हैं। इसी फुमड़ी को जब सारे को कलेक्ट करके बोलोगे कि सारी फुमड़ी को उसी को नेशनल पार्क बनाएगा, तो वही केबुल लमजाओ नेशनल पार्क है, लोकतक लेक के अंदर ही है। तो लोकतक लेक तो आप केबुल लमजाओ से ही याद रख लीजिए, काबुल वाला मनी वाला कॉन्सेप्ट, लोकतक लेक केबुल लमजाओ एक ही जगह पे है, लोकतक लेक में ही आपका केबुल लमजाओ नेशनल पार्क है। त्रिपुरा में रुद्र सागर कैसे याद रखेंगे? त्रिपुरा, त्रि, त्रिनेत्र किसके होते हैं? शंकर भगवान के, तो रुद्र सागर याद रह जाएगा। ये तीन है यहाँ पे northeast में।
ये दीपोर बिल कैसे बना है? परमानेंट फ्रेश वाटर लेक है in a former channel of former channel of Brahmaputra का एक पुराना चैनल था, वही कट गया, अब वहाँ पे एक फ्रेश वाटर लेक बन गया है। लोग घूमने के लिए जाते हैं, अब गुवाहाटी जाएंगे ना तो बिल्कुल अब सारा जो स्टॉर्मी वाटर है वहाँ पे ही जाके स्टोर हो जाता है सिटी का, गुवाहाटी का। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, टूरिस्ट प्लेस भी है, हालांकि आपको कुछ खास नहीं लगेगा, घास वास लगेगी, लेकिन अगर आपको रोमांटिक मोमेंट वगैरह किसी को स्पेंड करना हो तो जा सकते हैं। रुद्र सागर लेक आपको मैंने त्रिपुरा में बता दिया था। लो लैंड सेडिमेंटेशन रिजर्वायर है ये northeast हिल्स का, और यहाँ पे जो है तीन पेरेनियल स्ट्रीम्स आती हैं जो डिस्चार्ज करती हैं टू द रिवर गोमती। अब ये रिवर गोमती मैंने आपको northeast में पढ़ाया था ना, northeast में, अच्छा इवोल्यूशन के लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था कि बांग्लादेश को और त्रिपुरा को कनेक्ट करने के लिए गोमती रिवर पे, ये गोमती आपके उत्तर प्रदेश वाली नहीं है, उधर भी एक <laughs> रिवर चलती है, तो गोमती करके एक रिवर है बांग्लादेश और इंडिया को कनेक्ट करती है, तो उसी के स्ट्रीम्स हैं कुछ जो यहाँ पे फ्लो करते हैं, उसी से रुद्र सागर लेक बना हुआ है। बहुत सारे फिशेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, तो एक तरह से इकॉनमी में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है त्रिपुरा का। लोकतक लेक मणिपुर पहले ही बता दिया, लोकतक लेक क्या है, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है आपके northeast के पार्ट में, और उसी पे फेमस है फुमड़ीज होते हैं ना, फुमड़ीज आपको पता था ना, ये मास ऑफ वेजिटेशन है जो डेड वगैरह हो गया, सॉइल है, ऑर्गेनिक मैटर फंसा फंसा इस पे जो है बहता रहता है, आपका दिखाना दिखा दूंगा मैं, चिंता नहीं है। Keibul Lamjao is the only floating national park in the world that floats over it. यही आपके जो है लोकतक लेक में वो फ्लोट करता है, है ना। वहीं पे संगाई डियर भी है जिसका स्टेटस क्या है, इंडेंजर्ड है। संगाई डियर से भी क्वेश्चन आ चुका है, केबुल लमजाओ से भी क्वेश्चन आ चुका है, लोकतक से भी आ चुका है। लोकतक की एक और खासियत है, यही रामसर साइट में मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड होता है। जो साइट्स को ज़्यादा खतरा है, लॉस होने के चक्कर है उनको, उनके लिए मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड बनाया गया। तो उसमें इंडिया के दो लोकेशन है, एक तो आपका northeast में आपका मणिपुर का लोकतक है, दूसरा जो राजस्थान का मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा भरतपुर में जो केवलादेव नेशनल पार्क है उसको भी मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड मिला हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। चिलिका लेक को भी पहले मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में रखा गया था, लेकिन अब उसको हटा दिया गया वहाँ से, उसको उतनी ज़रूरत नहीं प्रोटेक्शन की। लेकिन ये जो आपका लोकतक लेक है और जब आप राजस्थान का देखेंगे, एक मिनट में आपको राजस्थान का भी अभी एक दिखा देता हूँ, यहाँ पे केवलादेव नेशनल पार्क, ये दोनों को मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में रखा गया। ये देख रहे हैं, यही फुमड़ी है, सॉइल, ऑर्गेनिक मैटर, ग्रास इस पर फ्लोट करते रहते, तो पूरा लोकतक लेक हो गया, ये फुमड़ीज को मिला के आपका केबुल लमजाओ नेशनल पार्क हो गया। अब नेशनल पार्क याद, याद रखने का तो मैंने आपको पहले बता दिया, तो आप रिलेट कर लीजिएगा उतना। उड़ीसा में दो नेशनल आपके, सॉरी उड़ीसा में दो आपके ramsarsites हैं इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड वाले, एक है भीतरकनिका मैनग्रोव्स, दूसरा है चिलिका लेक। अब ये भीतरकनिका बहुत इंपॉर्टेंट है। भीतरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था पहले, भीतरकनिका फिर नेशनल पार्क भी बन गया। जैसे सुंदरबन का नेशनल पार्क, उसमें आपका सुंदरबन का वेटलैंड मैनग्रोव वाला, उसी तरह भीतरकनिका भी मैनग्रोव्स हैं, वो भी वेटलैंड है, जस्ट लाइक that. Bhitarkanika के अराउंड ही आपका गहीर माथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, गहीर माथा बीच भी है, ऑलिव रिडली टर्टल के लिए फेमस है। ये सारे लोकेशन हैं आपके भीतरकनिका मैनग्रोव्स हैं, उसमें आते हैं। इसको भी अभी अभी नहीं, सॉरी, इसको 2002 में मिला है। अभी अभी तो खाली आपको पंजाब में, उत्तर प्रदेश में और एक महाराष्ट्र में मिला है। पंजाब में तीन, उत्तर प्रदेश में छः, महाराष्ट्र में एक।
चिलिका लेक कैसा है? चिलिका लेक वहीं पे आपके उड़ीसा में है, ब्रैकिश वाटर लगून है, लगून है, ओके, समुद्र के बिल्कुल पास में है, समुद्र से मिला जुला है तो ब्रैकिश वाटर है। उड़ीसा का गंजम जिला जो है ना, गंजम खुर्दा, उस लोकेशन में ये है। याद रखिएगा यहाँ पे जो रिवर फ्लो करती है इसके माउथ पे, वहाँ पे दया रिवर है, बे ऑफ बंगाल में जाती है और वहीं पे चिल्का लेक क्रिएट हो जाता है ब्रैकिश वाटर फ्रेश वाटर से मिलकर। ओवरऑल ब्रैकिश वाटर ही बोला जाएगा। ब्रैकिश वाटर का मतलब ही होता है कि फ्रेश वाटर और मरीन वाटर का मिलना। It is the largest coastal lagoon in India and second largest brackish water lagoon in the world. याद रखिएगा, इतना इंपॉर्टेंस है इसका। लार्जेस्ट कोस्टल लगून है इंडिया में और second largest brackish water lagoon है पूरे वर्ल्ड में। छत्तीसगढ़ में, तेलंगाना में एक भी रामसर साइट नहीं है। आंध्र प्रदेश में एक रामसर साइट है, कोलेरू लेक या लेक कोलेरू, इस पे क्वेश्चन भी आ चुका है यूपीएससी में। कोलेरू लेक एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, याद रखिएगा। नेचुरल यूट्रॉफिक लेक है, ठीक है, नेचुरली बना है और दो रिवर बेसिन के बीच में है, गोदावरी और कृष्णा के बीच में, ये भी आपको याद रखना है। Fed by two seasonal rivers, ठीक है, and a number of drains and channels. Godavari और कृष्णा के बीच में क्या है माउथ पे? लेक कोलेरू है। सॉल्ट वाटर होगा? No, it is a fresh water lake, ठीक है, one of the largest fresh water lake है ये इंडिया में, पूरी तरह आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। अभी लेक पुलिकट जो है, लेक पुलिकट, पुलिकट पे भी यूपीएससी में क्वेश्चन आया था, हालांकि वो कोई रामसर साइट नहीं है, फिर भी इतना इंपॉर्टेंट है कि लेक पुलिकट या पुलिकट लेक मैं आपको डिस्कस करा देना चाहूँगा। Second largest brackish water lagoon in India after lake Chilika, तो बहुत इंपॉर्टेंट। पहले तो पुलिकट लेक की खासियत है, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दोनों के, आप दोनों के बॉर्डर में पड़ता है ये। देखिए ऐसे लैंड है, यहाँ पे लेक पुलिकट है, लगून है, और उसके बाद क्या आ जाता है, उसके बाद श्रीहरिकोटा आ जाता है, ठीक है, ऐसे बना हुआ है इसका। पुलिकट लगून बर्ड सेंचुरी है यहाँ पे। Barrier island of Sriharikota separates the lagoon from the Bay of Bengal. बीच में आपका बैरियर आइलैंड आ जाता है श्रीहरिकोटा का यहाँ पे, और यहाँ पे आपका लगून है, उसी से वो बे ऑफ, बे ऑफ बंगाल से सेपरेट होता है। आपको पता ही है, आपके यहाँ पे बैरियर आइलैंड जो है श्रीहरिकोटा, वहाँ पे सतीश धवन स्पेस सेंटर है। Major part of the lagoon comes under Nellore district of Andhra Pradesh. यही क्वेश्चन आता है कि ये आंध्र प्रदेश तमिलनाडु दोनों में है, यस, और वो श्रीहरिकोटा उसके पास लगा हुआ है, तो याद रखिएगा। एक ही लोकेशन थी आपके आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में एक भी नहीं है, ठीक है, कर्नाटका में एक भी नहीं है, गोवा में एक भी नहीं है, तमिलनाडु में एक है, तमिलनाडु में एक है, यहाँ पे देखिए निकला वो जो पोर्शन है तमिलनाडु में, Point Calimere bird sanctuary, wild life sanctuary and bird sanctuary Point Calimere. Tamil Nadu का जो नागपट्टिनम जिला है, जिसका आपका एंशिएंट हिस्ट्री में भी मैंने पढ़ाया था, एकदम श्रीलंका के अपोजिट पड़ेगा ये टिप पे, यहाँ पे तमिलनाडु के नागपट्टिनम जिला में पड़ता है ये।
It is the apex of the Kaveri river delta. Kaveri river के डेल्टा में ये लोकेटेड है पॉइंट कैलिमियर, इस चीज़ को आप याद रखें। अब केरल चले आइए। केरल में तीन रामसर साइट हैं, वेम्बनाड कोल, अष्टमुडी और सस्टम कोटा। सस्टम कोटा, ठीक है। वेम्बनाड तो आपको याद रहेगा, कोल है, ये आपका बैक वाटर है। अष्टम मुडी, मुडी मैंने आपको पहले नेशनल पार्क पढ़ाया था तो बताया था ना, मुंडी में क्या होता था, मुंडी में आपके बताइए, मुंडी में आपको क्या होता था, हेडेक होता था ना आपको सी सेट का मैथ्स देख के, तो आपको मुड़ी यहाँ पे याद रह जाएगा, अष्टम मुंडी। अब यहाँ पे अष्ट है तो साथ में आप षष्ठ भी याद रख लीजिए, जब आठ याद रख लिया तो षष्ठ भी याद रख लीजिए। तो षष्टम कोटा लेक, अष्टमुडी और वेम्बनाड कोल, ये तीनों केरला में लोकेटेड हैं। वेम्बनाड कोल पढ़ा देता हूँ पहले। वेम्बनाड कोल या वेम्बनाड कयाल बोलते हैं आप इसको, लॉन्गेस्ट लेक इन इंडिया है। अगर लंबाई देखेंगे, अगर आपकी एक्चुअली ये ना वर्टिकली लंबा है काफ़ी, ठीक है, ऐसे है यहाँ पे जो है, एक मिनट, ऐसे लोकेटेड है, देख रहे हैं वेम्बनाड लेक या वेम्बनाड कोल, इसलिए इसका जो है लंबाई की बात करें तो सबसे लंबा है। और केरल में ये लार्जेस्ट लेक है। मैनग्रोव है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ भी मैनग्रोव है। और it is the second largest Ramsar site in India only after Sundarbans. Kottayam जिले में, अलपुजा जिले में, कोची जिले में ये पड़ेगा, सारे यहाँ पे बैकवाटर्स हैं। कई सारे छोटे छोटे स्मॉल आइलैंड भी हैं, देखिए विपिन आइलैंड, बाकी ये सब बाकी आपकी पढ़ लीजिएगा। विलिंगडन आइलैंड यहीं पे है, यही विलिंगडन आइलैंड के अराउंड ही कोची पोर्ट भी लोकेटेड है। याद है मैंने आपको आर्ट एंड कल्चर पढ़ाया था तो बताया था नेहरू ट्रॉफी बोट रेस, वो जो नेहरू ट्रॉफी बोट रेस होती है, लंबी लंबी जो स्नेक बोट वाली जो रेसिंग होती है, वो यहीं पे कराई जाती है। आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे बताना चाहूँगा, इंडिया का स्मॉलेस्ट हाईवे कौन सा है? नेशनल हाईवे की बात करें तो इंडिया का स्मॉलेस्ट कौन सा है? Shortest national highway was N H forty seven A which connected, ये देख रहे हैं, Kundannoor junction of Maradu in Kochi city to Kochi port at Willingdon island. Willingdon island में जो था, यहाँ पे कोची पोर्ट को कनेक्ट करने वाला, यहाँ पे देख रहे हैं आप, Kundannoor junction of Maradu in Kochi city to Kochi port at Willingdon island. Kochi port Willingdon island के अराउंड लोकेटेड है। ये N H forty seven A जो था आपके इंडिया का शॉर्टेस्ट नेशनल हाईवे था, लेकिन ओल्ड नंबरिंग के हिसाब से, अब न्यू नंबरिंग के हिसाब से आप देख लीजिएगा, लेकिन मैं आपको ओल्ड नंबरिंग के हिसाब से बताना चाहता था क्योंकि वो विलिंगडन आइलैंड से रिलेटेड था और वो वेम्बनाड कोल में आता है। नेहरू ट्रॉफी बोट रेस जो यहाँ पे कराई जाती है, ये इसको वल्लम कल्ली बोलते हैं, याद रखिएगा। और अलपुजा केरला के अराउंड ये पुन्नमडा लेक में कराई जाती है, इसी के अराउंड ये लोकेशन है, आप चिंता मत करिए। पार्टली वो वेम्बनाड लेक में भी कराई जाती है, पुन्नमडा लेक जो है मोस्टली, लेकिन वहाँ पे कराई जाती है। वल्लम कल्ली बोलते हैं नेहरू ट्रॉफी बोट रेस को, इंग्लिश में स्नेक बोट रेस। फिर था सस्टम कोटा लेक। सस्टम कोटा लेक जो है वेटलैंड है आपका रामसर साइट का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है केरला में। यहाँ पे एक एंशियंट षष्ठ टेम्पल है, उसी के नाम पे सस्टम कोटा बना हुआ है।
क्विलॉन डिस्ट्रिक्ट का half of the million people का यहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर का यहीं से प्रोविज़न है। लास्ट केरल का अष्टमुडी, देखिए अष्टमुडी अष्टमुडी आपको याद रखना था मुड़ी से, और फिर अष्ट याद रखना था तो षष्ठ भी याद रखना था, हो गया उस तरह से। ये कोल्लम डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है ये भी। Most visited back water and lake in state, तो आप भी जो है अपना हनीमून यहाँ पे मना सकते हो सस्ते में। यहाँ पे लोकेटेड अष्टामुडी, ऊपर यहाँ पे वेम्बनाड था। अष्ट मतलब एट होता है, मुडी मतलब हेयर ब्रेड्स होता है। हेयर ब्रेड क्यों? क्योंकि पतली पतली यहाँ पे जो है स्ट्रीम टाइप की बैक वाटर्स हैं। अब कर्नाटका में, गोवा में तो एक भी नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र में आज तक ये एक नहीं, एक भी नहीं था। इस बार महाराष्ट्र में एक नया लोकेशन ऐड हुआ है, मतलब only single location, that is Nandur Madhmeshwar. ये भी बर्ड सेंचुरी है, ठीक है, नासिक, नासिक डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। Lakes, marshes, riparian forest, Deccan plateau में, पास में गोदावरी भी फ्लो करती है। कन्फ्लुएंस वहाँ पे गोदावरी और कडवा रिवर का, उसी के आसपास ये लोकेटेड है। कौन से ज़िले में? नासिक ज़िले में। काफ़ी बायोडाइवर्सिटी है, 536 स्पेसीज हैं, इसीलिए नंदूर महा मधमेश्वर को आपका रामसर साइट का टैग दे दिया गया फाइनली। महाराष्ट्र में एक तो हो गया। अब गुजरात और मध्य प्रदेश देख लीजिए, छत्तीसगढ़ में एक भी नहीं, याद रखिएगा। गुजरात और मध्य प्रदेश, गुजरात में नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी, ये वेटलैंड साइट है, और मध्य प्रदेश में भी एक ही है, भोज वेटलैंड। अब नाल सरोवर को कैसे याद रखें? सरदार सरोवर कहाँ है? सबको पता है सरदार सरोवर नर्मदा पे गुजरात में है, तो नाल सरोवर, ठीक है, सिंपल। भोज वेटलैंड तो याद ही रहेगा आपका राजा भोज के कारण। नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी जो है, देखिए एक लेक है, एम्बियंट मार्शेज है उसके अराउंड, तो ये अहमदाबाद के पास लोकेटेड है, सानंद विलेज में, अहमदाबाद के 64 किलोमीटर की दूरी पे ही है। काफ़ी फेमस है बर्ड के लिए। यहाँ मेरे भैया कई बार जाते थे तो मेरे पास यहाँ के बहुत सारे बर्ड के इमेजेस भी हैं, बड़े प्यारे बर्ड होते हैं, ठीक है। तो आप <laughs> इससे ज़्यादा क्या बताऊँ, मैप में देखना चाहें तो यहाँ पड़ेगा नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी, ठीक है। अब चलिए राजा भोज, भोज वेटलैंड जो है आपके मध्य प्रदेश के भोपाल सिटी में ही है, कैपिटल में ही है। यहाँ पे दो लेक्स हैं, एक तो है भोजताल और दूसरा है लोअर लेक। याद रखिएगा Bhoj wetland man made reservoir है, मैन मेड रिजर्वायर है, फिर भी यहाँ पे काफ़ी बर्ड वगैरह एनुअली ऑलमोस्ट 20,000 के आसपास आते हैं। और लेक का जो upper lake acts as the life line of the city. Upper lake कौन सा, अपर लेक कौन सा हुआ? भोजताल। लोअर लेक दूसरा हुआ। तो भोजताल जो है सिटी का लाइफ लाइन है। 40% जो पीने का पानी है यहीं से आता है। कई सारे यहाँ पे बर्ड वगैरह भी आते हैं, सारस क्रेन आपको यहाँ भी मिल जाएगा। अब दिल्ली में, हरियाणा में कुछ नहीं है, ठीक है। तो only location now left is आपका राजस्थान। राजस्थान में सांभर लेक और Keoladeo national park. Keoladeo national park चूँकि पूरा नेशनल पार्क ही है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी सांभर लेक मैं थोड़ा सा अलग से पढ़ा देता हूँ। सांभर जो है साल्ट लेक है।
इंडियाज लार्जेस्ट इनलैंड की बात करें सॉल्ट लेक की तो इंडिया इंडिया का ये लार्जेस्ट है, 80 किलोमीटर के आसपास ये लोकेटेड है, सॉरी 80 किलोमीटर है, जयपुर से लोकेटेड है, लेकिन मेरे हिसाब से जयपुर या अजमेर में पड़ता है, जयपुर और अजमेर के बीच में पड़ रहा है ये। देखिए काफ़ी जो है सूखा जा रहा है, लोग जो है इसके सॉल्ट वगैरह निकालते जा रहे हैं इतनी ज़्यादा, कई कंपनी जो है इतना ज़्यादा सॉल्ट का एक्सट्रैक्शन कर रही हैं कि ये सूखता जा रहा है ये पूरा एरिया। और यहाँ पे आपको याद है कुछ दिनों पहले यहाँ पे बर्ड की डेथ भी हुई थी बहुत ज़्यादा सांभर लेक में, तो वो भी मैंने आपको लेक्चर में अलग से पढ़ा दिया, environment में भी कराया, साइंस में भी कराया, तो आप उसको भी कर लीजिएगा। याद रखिए the lake receives water from five rivers, पांचों के नाम आपको जानने की कोई ज़रूरत नहीं, बस इतना जानना है कि पांच रिवर से यहाँ पे पानी आता है। This is not man made, this is natural. गर्मी के दिनों में सिक्सटी सेंटीमीटर चली जाती है इसकी शैलोनेस। और वही जो है बर्ड, बर्ड ने क्या किया बाद में जब बहुत ज़्यादा पानी आ गया और सब ऑर्गेनिज्म का डिके हुआ तो बैक्टीरिया जो है ग्रो कर गया, और बैक्टीरिया ग्रो हुआ तो कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स की यहाँ पे डेथ हो गई। तो चलिए कॉन्सेप्ट बता ही दिया, अब आपको रेफर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेक जो है पूरा याद रखिएगा अरावली हिल से सराउंडेड है। The lake straddles Nagaur and Jaipur district. Okay, Ajmer के बॉर्डर पे है लेकिन नागौर और जयपुर डिस्ट्रिक्ट में ये दोनों में थोड़ा थोड़ा है। तो चलिए मैंने सारे को आपको एक इन डेप्थ जानकारी दे दी, काफ़ी ज़्यादा टाइम तो नहीं लगा, फोर्टी फाइव मिनट ही लगे हैं। एक बार फिर से मैं सारे लोकेशन फिर से बता दे रहा हूँ, देख लीजिए। वूलर लेक, होकेरा लेक और सुरिनसर मानसर, ये जम्मू कश्मीर में है। याद कैसे रहेगा, जम्मू कश्मीर के लोग वूल पहनते हैं, ठंड होती है इसलिए वूलर हो गया। और पाकिस्तान हमारा होके रहेगा तो होकेरा लेक हो गया। और जब टेररिस्ट हैं हमारी सेना के लोगों के सामने झुकेंगे तो बोले सुनिए ना सर, मानिए ना सर, ठीक है। तो सुरिनसर, मानसर, होकेरा, वूलर आपके जम्मू कश्मीर में हो गए। लद्दाख में एक ही है लोकेशन जो कि आपका वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है, वो है सोमोरीरी। तो याद रखें वूलर को आप लद्दाख ना बोल दे, लद्दाख में एक ही है सोमोरीरी, ठीक है। अब चलिए पंजाब, पंजाब में पहले से तीन थे, नए तीन आ गए हैं। Overall Keshopur Miani community reserve, Kanjli wetland, Beas conservation reserve, Harike lake, Ropar lake, ठीक है। उसके अलावा नांगल वा-, नांगल वाला जो है, नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये छः हो गए आपके पंजाब के। पंजाब में तीन ऐड हुए हैं, ठीक है। केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व, ठीक है, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व और नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है, ये तीन पंजाब में ऐड हुए हैं इस बार। फिर अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो चंद्रताल, पौंग डैम और रेणुका, याद रखने का भी बता दिया था, C H A L Himachal वाला चंद्रताल, पौंग डैम, वो इंसिडेंट से याद रखिए, इंसिडेंट से जब वहाँ पे सायरन बजा था, पौंग बजा था ब्यास रिवर पे, ब्यास रिवर पे ये भी लोकेटेड है, रेणुका, ठीक है। फिर आपके उत्तराखंड में कुछ नहीं है। उत्तर प्रदेश में पहले से अपर गंगा रिवर था, उसके बाद आप योगी आदित्यनाथ को याद रखिए, तो संधि, समासपुर, समान, ऐसे याद रखिए। और यहाँ पे आगरा को पलट दीजिए, अर्गा कर दीजिए, तो पार्वती अर्गा याद रह जाएगा, ये चार हो गए। उसके अलावा सरसाई नंबर झील पाँच हो गया, नवाबगंज नवाबों का शहर छः हो गए, ये अपर गंगा जोड़ दीजिए उसमें सात हो गए। बिहार झारखंड में कुछ नहीं है।
northeast में बस तीन स्टेट में एक एक हैं। आसाम में दिसपुर से दीपोर बिल याद रखिए, मणिपुर में लोकतक, वही केबुल लाम, केबुल लामजाओ वाला, ठीक है। रुद्र सागर त्रिपुरा में, त्रिपुरा त्रिनेत्र किसके हैं? शंकर भगवान के, तो रुद्र याद रहेगा। वेस्ट बंगाल में एक तो सुंदरबन है, दूसरा ईस्ट कलकत्ता है, ये दोनों याद रहेंगे। बिहार झारखंड में तो कुछ है नहीं, छत्तीसगढ़ में कुछ है नहीं, उड़ीसा में दो हैं, भीतरकनिका मैनग्रोव्स जो कि Bhitarkanika mangrove, Bhitarkanika national park, Gahirmatha wildlife sanctuary इनके आसपास लोकेटेड है। चिलिका लेक, ये दोनों आप उड़ीसा में याद रखें। लेक कोलेरू आंध्र प्रदेश में, गोदावरी और कृष्णा के बीच में। तेलंगाना में कुछ नहीं है, छत्तीसगढ़ में कुछ नहीं है, कर्नाटका में कुछ नहीं है, गोवा में कुछ नहीं है। महाराष्ट्र में only new, new location first time, Nandur Madhmeshwar, ये आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में एक ही location, Bhoj wetland, artificially created also. Tamil Nadu में बस एक लोकेशन, यहाँ पे पॉइंट कैलिमियर। और केरल में तीन लोकेशन, वेम्बनाड, अष्टमुडी, षष्टम कोटा। मुडी आपको याद रखना, मुंडी पहले नेशनल पार्क वाले फार्मूला से, और उसके बाद जब अष्टमुडी में आप मुडी से जब अष्टमुडी याद आ जाए तो उसके बाद षष्टम कोटा कर दीजिए, आठ की जगह छः कर दीजिए, वेम्बनाड कोल, राइट। गुजरात में नाल सरोवर कैसे याद रखेंगे? सरदार सरोवर, नाल सरोवर ऐसे याद रखेंगे। राजस्थान में दो है, राजस्थान में आपको पता ही है डेजर्ट है वहाँ पे, आस पास अरावली है, वहाँ पे सांबर लेक है, और केवला देव तो नेशनल पार्क ही है, तो राजस्थान में दो लोकेशन। आपके दिल्ली में, हरियाणा में कुछ नहीं है। तो इस तरह से सारा जो है हमारा एक तो इन डेप्थ, और आपको मुझे लगता है कि सब कुछ इसमें अब याद रह जाएगा, आप कुछ भी भूलोगे नहीं। तो सारे रामसर साइट और उसकी जितनी भी इंफॉर्मेशन होनी थी मैंने सब आपको दे दिया है। रामसर साइट से इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। बाकी स्टैटिक में रामसर साइट कन्वेंशन कब हुआ था, क्या हुआ था, उसके कौन से क्राइटेरिया होते हैं, वो सब आप देख लीजिएगा। प्रोबेबली उससे क्वेश्चन पूछने के चांसेस नहीं है, बट चाहे तो आप देख सकते हैं। That's it, thank you so much. Abhinav Singh corridor, A B H I N A W, W है okay, not V, A B H I N A W Singh corridor, ये मेरा Telegram Channel है, आप चाहे तो आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं वहाँ पे कम पोस्ट डालता हूँ, लेकिन अपने जो है दिल के करीब पोस्ट होते हैं वो डालता हूँ। Thank you, all the best, bye bye.